Hello everyone, welcome to my channel optionstradertoday. So आज इस वीडियो में मैं आपको गोल्ड, सिल्वर और क्रूड किस तरह मूव कर रहे हैं लास्ट मंथ और किस तरह मूव कर सकते हैं next month, that is current month September. अगर हम गोल्ड का चार्ट देखते हैं तो what we can see here that the price, जो गोल्ड प्राइस है वो एकदम हाई मारा उसने 2074 का, उसके बाद it has come down and made a low of around 1676। Okay, and if we, अगर हम 2021 का चार्ट देखते हैं तो ये वॉलेटाइल रहा है गोल्ड। सो, अगर ये अभी करंट चल रहा है 1826, सपोज if the price इस लेवल पर रहता है, ठीक है, सपोज अगर ये इस लेवल पर रहता है, लेवल पे रहता है, ओके, तो चांसेस हैं कि ये 1833 भी क्रॉस कर जाए। अगर ये इस लेवल से ऊपर क्रॉस करता है तो चांसेस हैं कि ये 1875 जाने से पहले एक सपोर्ट रेजिस्टेंस है जो कि 1828 है। अगर ये इसको स्टिच करता है तो समझ लीजिए ये 1866 भी जा सकता है। अगर 1866 गया है तो ये लेवल की 1875 भी जा सकता है, अगर ये रेंज, because ये लेवल दो बार टेस्ट हो चुके हैं और मैंने कहा है कि 1845 is a very crucial resistance. अगर ये रेजिस्टेंस ब्रेक होता है तो वी कैन सी कि 1866 भी जा सकता है और 1875, और we can see it can go to a level level of 1900 also, but it has to, ये इसको 1845 के ऊपर रहना पड़ेगा। अगर ये नीचे जाता है, सपोज इसके नीचे जाता है 1800 के, तो चांसेस हैं कि ये 1784 भी जा सकता है और ये 1750 भी जा सकता है अगर ये इसके नीचे रहता है तो 1767 के। ओके, और चांसेस हैं कि अगर ये इसके नीचे जाके, तो फिर मैंने प्रीवियस वीडियोस में बताया कि अगर ये 1700 के नीचे जाता है तो ये फर्दर लो जा सकता है, ठीक है। तो नेक्स्ट अगर ये सपोज इसके 1775 के नीचे आता है तो चांसेस हैं कि ये 1748 भी आए और उसके बाद 1720 एंड फिर ये 1700 को तोड़ के नीचे भी जा सकता है। अगर हम सिल्वर की बात करें तो सी, अगर आप सिल्वर को देखें तो सिल्वर क्या है, कंटिन्यूसली अप्रैल के बाद, ये 2020 की बात कर रहा हूँ मैं, शार्प राइज किया है, उसके बाद रेंज में ही हुआ है, रेंज में है बहुत टाइम से। तो सपोज अभी ये जो हमने ग्रीन कैंडल देखा है इसमें रेंज में, अगर ये इसके ऊपर रहता है तो चांसेस बढ़ जाएंगे कि ये 24.910 टच कर सकता है। अगर उसके लेवल पे इसी के ऊपर रहता है तो ये 25.57 भी टच कर सकता है। सपोज ये रेंज बनी रहती है इसके ऊपर तो चांसेस हैं कि 26.051 भी टच कर सकता है। उसके ऊपर चांसेस हैं कि ये 2671 सेवन सेवन वन भी जा सकता है, क्योंकि एक ग्रीन कैंडल बन चुका है और ये स्ट्रॉन्ग सपोर्ट सपोर्ट दे चुका है। स्ट्रॉन्ग सपोर्ट इज 22.989, ठीक है। तो अभी ये 24.690 पे चल रहा है, तो अगर ये स्टे करता है अब तो चांसेस हैं कि ये 25.210 भी जा सकता है और उसके बाद ये 25.91991 भी जा सकता है। सपोज अगर स्टे कर stay above this level then we can see a level of 27.011 also. Okay, अगर ये उसके ऊपर स्टे करता है तो चांसेस हैं कि 27.551 भी जा सकता है। Okay, and then it can go further high, ये उसके ऊपर भी जा सकता है and can touch a level of 27.872। अगर इस रेंज में आता है तो समझ लीजिए ये और ऊपर की तरफ और ऑल टाइम हाई भी मार सकता है जुलाई से। ओके, तो अगर ये सपोज ये नीचे की तरफ जाने लगा और ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी फोर को नीचे, 24 से नीचे जा रहा है, तो चांसेस हैं कि ये 22.809 भी जा सकता है। अगर ये इस लेवल को तोड़ता है, क्योंकि ये बहुत स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, अगर इस रेंज को तोड़ता है तो हम देख सकते हैं कि ये 22.20 हो जा सकता है और उसके बाद अगर ये जाएगा तो 21.609 जाएगा। ठीक है, चांसेस क्योंकि बनते हैं कि अगर ये स्ट्रॉन्ग रेंज है, ये स्टॉप अगर ये सपोर्ट टूटता है तो चांसेस है कि ये 21.609 पे जाएगा, और अगर ये ये रेंज तोड़ता है तो सब ये समझ लीजिए कि इस रेंज को तोड़ के सीधा 19 पे आ सकता है। तो आपको कॉन्शियस रहना है कि अगर ये इस रेंज के अंदर बना हुआ है 22 के नाइन, 22.92 के, तो चांसेस है कि ये अप साइड भी हो सकता है चांसेस आने का। और अगर ये 24 के ऊपर बना हुआ है तो मोर अप साइड जा सकता है। अगर ये इस रेंज को तोड़ता है सिल्वर तो और नीचे जा सकता है 22 पॉइंट। अगर हम क्रूड की बात करें तो सी क्रूड का जो अगर हम पैटर्न देखेंगे तो क्रूड ने भी 2019 से एक रेंज बनाई थी, उसके बाद रेंज को नीचे की तरफ तोड़ा और ये था मई में। ओके, मई में अब अब टू ट्वेंटी ट्वेंटी वन की बात करें तो ये पर्टिकुलरली अपसाइड ही जा रहा है, अपसाइड ही जा रहा है। तो देखिए अभी जो रेंज लो है इसका वो है 62। सपोज इफ ये 69.2 के ऊपर स्टे करता है तो चांसेस हैं कि ये 70.31 जाता है। अगर इसके ऊपर रहता है तो चांसेस हो जाएंगे कि 72.45 जाए और उसके ऊपर ये 75 भी 74.24 भी टच कर सकता है। And we can see it can go to high of around 76 और 77 ऑल्सो। बट ये अगर इसके ऊपर स्टे करके ये सपोज सपोज कर लीजिए 72.81 के ऊपर बना हुआ है तो ये और ऊपर जा सकता है। अगर ये मान लीजिए इसको तोड़ता है 66.769 तो चांसेस हैं कि ये और नीचे जाएगा तो 65.66, उसके नीचे अगर जाने की कोशिश करेगा तो 62 पॉइंट भी जा सकता है। बट इट इसको 64 के पॉइंट नाइन फाइव के नीचे रहना पड़ेगा। अगर ये इसके नीचे है तो चांसेस हैं कि ये 62 भी जा सकता है। ओके, सो आपको ये ध्यान रखना है।
Okay, suppose if the price अगर ये 67 के नीचे जाएगा तो चांसेस हो जाएंगे कि क्रूड 64.95 जा सकता है, और अगर उसको इसके नीचे स्टे करता है तो चांसेस है कि 61.73 जा सकता है। अगर ये इस लेवल पे आएगा तो चांसेस है कि इसको ब्रेक करके और नीचे फर्दर लो जा सकता है 58 तक, 57, 59 और 58 से रेंज नीचे और नीचे जा सकता है। बट अगर ये 60 71 के ऊपर बना हुआ है तो चांसेस है कि ये 74 75 भी जा सकता है। Okay, so hope you like the video, and if you like the video please give a thumbs up, and if you're new to my channel please subscribe.